नमस्कार, जय श्री राम। बात करेंगे Madhya Pradesh Opinion Poll के बारे में। इस पोल में हम जाएं उससे पहले कर्नाटक के चुनावी रिजल्ट के बारे में बात करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि वहीं की असफलता से हमने पीक पकड़ा और समझने का प्रयास किया कि क्या अंडर करंट शिवराज सिंह चौहान के फेवर में है या अंडर करंट कमलनाथ के लिए पनप रहा है। सच तो यह है कि आज से पांच महीने पहले कांग्रेस बीजेपी से कहीं आगे दिख रही थी और बीजेपी से न केवल आगे दिख रही थी बल्कि उनका इंटरनल सर्वे उनको स्वयं 130 सीटें दे रहा था। और बीजेपी के लिए सबसे पहला इंटरनल सर्वे जो आरएसएस की कैडर करती है उसके द्वारा हुआ था, जिसमें भारतीय जनता पार्टी को 105 से 116 सीटें मिले थे। That is the moment जब लोगों को पता चला कि 105 से 115 तक हम अचीव कर सकते हैं, मतलब हम मध्य प्रदेश चुनाव में बदलाव कर सकते हैं, अपने फेवर में चीजें ला सकते हैं। इसके बाद रक्षाबंधन से पहले मामा की ताबड़तोड़ स्कीमें शुरू हो गई। तो पहला प्रश्न हमने पूछा कि मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री पद का सबसे अच्छा उम्मीदवार कौन है। हमारे सर्वे में इकतालीस प्रतिशत लोगों ने शिवराज सिंह चौहान का नाम लिया, तो वहीं छत्तीस प्रतिशत लोगों ने कहा कि कमलनाथ मुख्यमंत्री के लिए अच्छे चेहरे हैं। कुछ लोगों ने नरोत्तम मिश्रा को भी कहा, किंतु वो एक से डेढ़ परसेंट है। किंतु, किंतु इसका कैलकुलेशन ये करना होगा कि वो दोनों बीजेपी के चेहरे हैं। दिग्विजय सिंह के लिए भी कुछ लोगों ने कहा, लेकिन वो बहुत कम था, इसलिए हम उस मार्जिन को नहीं जोड़ रहे हैं। अगला प्रश्न, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का शासनकाल कैसा रहा? इसको हम दो भाग में बांटते हैं। पहला शासनकाल उनके शुरू के 10 साल को लेकर के है, जिसमें लोगों ने कहा कि चूंकि मध्य प्रदेश बहुत ही बीमारू राज्य था, वहां बहुत आश्चर्यजनक रूप से विकास के काम किए मामा ने। मामा ने गरीब और पूरे मध्य प्रदेश के तबके का सही ढंग से ख्याल रखा। तो हमने पूछा कि काम कैसा रहा, इस पे जवाब थोड़ा सा कठिन है। ओवरऑल 48% लोग खुश नजर आए, लेकिन बहुत अच्छा काम कहने वाले मात्र 15% लोग थे। यानी औसत कहने वाले, ठीक ठाक कहने वाले, एवरेज कहने वाले लगभग वो जो पहुंचता है वो लगभग 33% पहुंचता है। इसी में हमने अगला काउंटर क्वेश्चन करवाया कि मामा या कमलनाथ में उस 48 परसेंट लोग में से कि आपको चुनना हो तो किसको चुनेंगे? तब उन्होंने कहा मामा, किंतु जब हमने कहा मामा या बीजेपी का कोई और नेता तो ये आंकड़ा बदल जाता है। मात्र उसमें से 22 परसेंट लोगों ने कहा कि मामा को रिटेन करना चाहिए, बाकी बचे हुए लगभग 25 प्रतिशत लोगों ने कहा, 26 प्रतिशत लोगों ने कहा कि मामा के बदले कोई और मुख्यमंत्री का चेहरा होगा तो बीजेपी आसानी से चुनाव जीतेगी। ये इको हमें कुछ कुछ कर्नाटक जैसा सुनाई पड़ा, इसलिए हमने थोड़ा और डीप जाने का प्रयास किया। फिर हम चंबल की राजनीति में पहुंचे, जहां पे आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी और बीएसपी सभी ने अपने अपने कैंडिडेट खड़े करने के ऐलान कर दिया। आम आदमी पार्टी ने तो कैंडिडेट की लिस्ट जारी कर दी है। ऐसे में हम चंबल की राजनीति में पहुंचे तो वहां पे जातिवादी मानसिकता भर के दिखी, वहां भी कास्ट फैक्टर इंपॉर्टेंट दिखा। फिर हमें पता चला कि शिवराज सिंह चौहान के प्रति एंटी इनकम्बेंसी है, किंतु महाराज के प्रति नहीं है। महाराज कहिए, युवराज कहिए, जो कहना है कहिए, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने वहां पे कमान संभाली और स्थिति बहुत खराब हो सकती थी बीजेपी की, मगर वहां पे Vote share पिछले कुछ दिनों में बढ़ाने का प्रयास हुआ है। यह कितना होगा ये हम दूसरे ओपिनियन पोल में बात करेंगे। इसी ओपिनियन पोल में एक बड़ा खुलासा जो हुआ वो ये था कि हम पहले स्टेप बाय स्टेप पहुंचे कि इस ओपिनियन पोल को करने से पहले क्या मुसलमान पसमंदा तुष्टीकरण तृप्तिकरण का कुछ असर दिख रहा है। मुसलमानों से हमने चार मूलभूत प्रश्न पूछे, बीजेपी और कांग्रेस में कौन सी पार्टी को आप वोट देंगे? उत्तर मुझे तो नहीं चौंकाता, हो सकता है भाजपा के लोगों को चौंकाए। लगभग मात्र एक्चुअली सात लोग इस सैंपल साइज में, वो मुसलमानों के बीच हमारा सैंपल साइज लगभग ढाई हजार का लोग है, उस ढाई हजार में मात्र सात मुसलमानों ने कहा कि बीजेपी का काम अच्छा है। सुनिएगा, बीजेपी का काम अच्छा है, लेकिन वोट वो कांग्रेस को देंगे। यानी लगभग ढाई हजार में ढाई हजार लोगों ने जेन्युइन, मैं किसी IT cell की बात नहीं कर रहा हूं, मैं मुस्लिम माइनॉरिटी सेल की बात नहीं कर रहा हूं, उन पे जाएंगे तो वो तो कुछ भी कहते हैं, किंतु वोट नहीं पड़ता। तो उन इलाकों में, इसमें भोपाल है, इंदौर है, जबलपुर है, सतना है, कटनी है, यहां पे कम से कम इस एरिया में मुसलमानों ने साफ-साफ बीजेपी को रिजेक्ट किया। मैंने कहा कि लेकिन कमलनाथ हिंदुत्व की राजनीति कर रहे हैं। अब सुनिएगा, इस प्रश्न का उत्तर बड़ा इंटरेस्टिंग है। जब हमने कहा कि कमलनाथ हिंदुत्व की राजनीति कर रहे हैं, अब ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था हमारी टीम के द्वारा कि कमलनाथ हिंदुत्व की राजनीति कर रहे हैं तो बीजेपी से कैसे अलग हुए और हिंदू राष्ट्र बनाने वाले धीरेन्द्र शास्त्री जी की पूजा कर रहे हैं।
तब मुसलमानों ने कहा कि ये राजनीति है, राजनीति में उनको भी हिंदुत्व की राजनीति करने का अधिकार है, किंतु हमारी पार्टी मुसलमानों की पार्टी है और ये हंड्रेड परसेंट था अवेयरनेस, अवेयरनेस। अब यही प्रश्न हमने करवाया हिंदू समुदाय से कि कौन ज्यादा हिंदूवादी पार्टी है। सुनिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है, कौन अधिक हिंदूवादी पार्टी है। साठ प्रतिशत हिंदुओं ने कहा कि नहीं, बीजेपी हिंदूवादी पार्टी है, वो सनातन के प्रति समर्पित है। लेकिन चालीस प्रतिशत हिंदुओं ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, कमलनाथ भी हिंदू है और कमलनाथ भी सनातन का सम्मान करते हैं। यहीं से हमारा अगला प्रश्न जन्म लेता है और हमने टाइम क्यों लिया यह बताने का समय है। आंकड़े हमारे पास उदयनिधि स्टालिन के बयान के आने के पहले पहुंच चुके थे और हम वहीं पे डिसाइड कर सकते थे पहला ओपिनियन पोल करना है कि नहीं, किंतु पहला ओपिनियन पोल पब्लिश होता उससे पहले नई समस्या आई और उस नई समस्या का नाम था कि सनातन धर्म मच्छर है, कीड़ा है, मकोड़ा है। ठीक है, इसके बाद राजद के नेताओं के बयान, इंडी अलायंस के कई नेताओं के बयान है सनातन धर्म के विरुद्ध। यहां तक कि कांग्रेस अध्यक्ष के सुपुत्र प्रियंक खड़गे का भी सनातन धर्म को अपमानित करने वाला बयान आया। उसके बाद तमिलनाडु में गणेश पूजा को लेकर के जिस प्रकार से मूर्तिकारों पे कार्रवाई हुई, इन सब को हमने समझने का प्रयास किया। अब ये आंकड़ा बदलता है। अब ये आंकड़ा सत्तर प्रतिशत बीजेपी की तरफ जाता है, तीस प्रतिशत जाता है कांग्रेस की तरफ। और शायद यही एकमात्र कारण था जिसकी वजह से कमलनाथ ने, जबकि अक्टूबर में रैली होनी थी, यह बात ठीक है कि आर्थिक रूप से भी कमलनाथ पे बोझ पड़ता, किंतु रैली महागठबंधन की अक्टूबर में होनी थी और वो इंडी अलायंस में ऐसे लोगों को मंच पे नहीं शामिल करना चाहते थे जो उनके इमेज के लिए ठीक नहीं होते। कमलनाथ ने इस इमेज को तोड़ने के लिए जल्दी जल्दी साधु संतों के साथ संपर्क साधना शुरू कर दिया। यही नहीं, दिग्विजय सिंह के फोटो हटवा दिए गए मध्य प्रदेश में, पूरे मध्य प्रदेश में इनफैक्ट कहें तो, लेकिन भोपाल जबलपुर में जो बड़े पोस्टर्स थे वहां से दिग्विजय सिंह का फोटो गायब कर दिया गया। अब यहां से हमारा अगला प्रश्न, कांग्रेस में मुख्यमंत्री पद का दावेदार कौन? कोई कंफ्यूजन यहां पे नजर नहीं आता। जिन कांग्रेस समर्थकों ने हमसे बात की और कहा कि कांग्रेस को वोट करेंगे, उनमें से लगभग पचासी प्रतिशत लोगों ने कमलनाथ को मान लिया। ये एकदम सिमिलर आंकड़ा है जैसा सिद्धरमैया के साथ हुआ था। इसमें मतलब कोई किंतु परंतु नहीं है।
अब राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा और कमलनाथ के हिंदुत्व को लेकर के इसमें हमने स्पेशली थोड़ा सा टिल्ट हुए हम बीजेपी की तरफ, इसे ये कहना पड़ेगा। हमने प्रयास किया कि लोगों तक ये बात पहुंचे कि वास्तव में कौन कालनेमी और कौन सनातन समर्थक है। यह प्रश्न सिर्फ हिंदुओं से किया गया, मुसलमानों से नहीं किया गया। क्या कांग्रेस पार्टी हिंदू बनकर के हिंदुओं को भ्रमित करने का काम कर रही है? इस प्रश्न का उत्तर बड़ा शानदार है। लगभग अड़सठ परसेंट हिंदुओं ने माना कि कांग्रेस पार्टी शुरू से हिंदू विरोधी है। यानी इतने मेहनत के बाद अगर हम पिछले प्रश्न के उत्तर में जाएं, जहां हिंदू विरोध वाला और सनातन धर्म को मिटाने के लिए इंडिया अलायंस वाला, तो वहां मात्र दो प्रतिशत का गैप हुआ है। यानी कांग्रेस अभी भी बहुत सारे हिंदू मानते हैं कि नहीं नहीं वो भी सनातन धर्म के लिए ठीक है और सनातन को वो बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाती। अब आते हैं हम Vote share पे। पूरे मध्य प्रदेश को हमने रीजन में बांटना उचित नहीं समझा, इसलिए चंबल रीजन को हमने भले अलग बोला है, लेकिन मध्य प्रदेश को हमने मध्य प्रदेश के दृष्टिकोण से देखा। और चूंकि हमारा दूसरा है, एक पहले हम सर्वे कर चुके हैं 2018 में और वो ऑलमोस्ट करीब था, जिसमें हमने कहा था कि बीजेपी मेजोरिटी से पीछे रह जाएगी और कांग्रेस भी रह जाएगी, असेंबली हंग होने की संभावना है। इस बार भारतीय जनता पार्टी को हमारे सर्वे के अनुसार बयालीस प्रतिशत वोट मिल रहे हैं, वहीं कांग्रेस पार्टी को हमारे सर्वे के अनुसार लगभग चालीस परसेंट वोट मिल रहा है। यह बड़ा नेक टू नेक मुकाबला है। इसका एक कारण है, एससी एसटी समुदाय में इनका Vote share बढ़ना, बीएसपी का Vote share नीचे जाना, समाजवादी पार्टी ने भले कैंडिडेट खड़े हुए हैं लेकिन मुसलमानों का के अंदर कोई भ्रम की स्थिति नहीं है। एक भी मुझे भ्रमित मुसलमान नहीं मिला जिसको पता नहीं था कि उसे कहां वोट करना है। एकदम क्रिस्टल क्लियर पता था कि कोई तुष्टीकरण की योजना चल जाए, तिप्तीकरण की योजना चल जाए, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मामा की सैकड़ों योजनाएं हैं जो मुसलमानों तक भी पहुंचती हैं, लेकिन उससे रत्ती भर फर्क नहीं पड़ता। उनका चॉइस बहुत क्लियर है और वो कांग्रेस है। तो हमने एक और काउंटर क्वेश्चन उठाया कि नरोत्तम मिश्रा के द्वारा अपनाया गया योगी मॉडल सही है या गलत है। यह क्वेश्चन हिंदुओं के बीच में खास करके हमने उन जगहों पे किया जैसे भोपाल में, जबलपुर में, और ये इंदौर का नहीं है, मैं पहले बता दूं, इसमें अभी पहले राउंड में इंदौर हमने शामिल नहीं किया और चंबल के भी मुख्यतः इलाके बहुत सारे शामिल नहीं है, तो हमारा सैंपल साइज अभी थोड़ा कम है। लेकिन हिंदुओं ने यह माना कि इस देश में योगी मॉडल की जरूरत तो है, और यह नंबर लगभग साठ परसेंट था। यहीं से हमारा दिमाग में एक प्रश्न चला कि राजपूतों के बीच पूछते हैं कि योगी जी का इमेज कैसा है।
हमें कोई राजपूत कंफ्यूज नहीं मिला। इक्का दुक्का छोड़ दें, उसे सैंपल साइज में हम गिनते नहीं है, इक्का दुक्का छोड़ दें तो हमें कोई राजपूत मध्य प्रदेश का भी कंफ्यूज नहीं मिला जिसको पता ना हो कि योगी एक बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं और मध्य प्रदेश को वैसे एडमिनिस्ट्रेटर की आवश्यकता है। अब आते हैं हम डायरेक्टली सीट्स पे, किसको कितनी सीटें मिलेंगी। इस चुनाव में कांग्रेस को 100 से 110 सीटें, हमारे सर्वे के अनुसार एटीएस न्यूज एजेंसी के द्वारा जो सर्वे है, एटीएस डिजिटल हमारी जो कंपनी का नाम है, उसके द्वारा जो सर्वे हुआ है उसके अनुसार 100 से 110 सीटें कांग्रेस को, 0 से 4 सीटें अन्य को, इसमें बीएसपी को भी एक सीट मिलने की संभावना है, एक सीट चंबल में डेंट कर सकती है आम आदमी पार्टी, और लेकिन वो कांग्रेस को कर रही है। इनफैक्ट ये मैं कहूंगा कि आम आदमी का प्रेजेंस जितना भी है वो डेंट कांग्रेस को ही कर रही है, बीजेपी को नहीं कर रही है। और इसीलिए शायद कमलनाथ और भी असहज होते कि मंच पे आम आदमी पार्टी और समाजवादी पार्टी के लोगों को बुलाते, जो कि मध्य प्रदेश चुनाव में उनके खिलाफ कैंडिडेट्स उतार चुके हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। बीजेपी, हमारे सर्वे के अनुसार भारतीय जनता पार्टी को 108 से 122 सीट मिल सकती है, यानी जो मेजॉरिटी मार्क है 230 में से 116 वाला, इसका एवरेज किया जाए तो वो एवरेज 116 के पास ही आ रहा है, लेकिन मिनिमम लोअर लेवल भी यही है। अब जरा इस चुनाव को हम ये समझने का प्रयास करें कि 5 साल में कमलनाथ की सरकार देखी, बीजेपी की भी सरकार देखी और फ्री रेवड़ी की सरकार हिमाचल और कर्नाटक की भी देखी, तो क्या फ्री रेवड़ी का असर पड़ रहा है? इसका उत्तर ना इसलिए क्योंकि मामा अपने आप में फ्री रेवड़ी के मास्टर हैं। यहां पे शायद भारतीय जनता पार्टी को और ज्यादा क्लियर विजन की आवश्यकता है। अब प्रधानमंत्री का कितना रोल होता है चुनाव के डेट्स के अनाउंसमेंट के बाद, जहां मेरी खुद की ग्राउंड रिपोर्टिंग अब आप देखेंगे आने वाले मात्र कुछ हफ्तों में, कुछ वीक्स में, कुछ सप्ताह में, इसको आप जैसे सुनना चाहें तो अगले कुछ सप्ताह में जब मैं रिपोर्टिंग करूंगा तो मैं बताऊंगा कि कितना बड़ा रोल प्ले करेगा नरेंद्र मोदी जी का खुद का स्टेचर और वो कितने वोट और ट्रांसफर करा पाएंगे। यहां मात्र 1% का अगर बीजेपी को गेन होता है, यह बताना जरूरी इसलिए है कि मात्र 1% का अगर भारतीय जनता पार्टी को Vote share में गेन हो जाता है तो बीजेपी का सीट जो है वो 120 से 132 तक चला जाएगा, वहीं कांग्रेस 85 से 100 तक आ जाएगी। लेकिन अगर 1% कांग्रेस की तरफ शिफ्ट होता है तो कांग्रेस पार्टी 105 से 120 तक पहुंच जाएगी। ये एरिया बहुत डिपेंड करता है कि जैसे इंदौर हो गया, ग्वालियर हो गया, यहाँ पे कितना महाराज अपना प्रभाव चला पाते हैं। ये बात समझना आवश्यक है कि महाराज के साथ जो विधायक आए हुए थे उनमें घोर असंतोष है, और ये बात कोई भी मध्य प्रदेश का जो हमारा सामाजिक परिवार का सदस्य वीडियो देख रहा है उसको जस्टिफाई कर देगा। तो मैं उनके कमेंट को भी पिन कर दूंगा अगर ऐसा जस्टिफिकेशन आता है। तो ये एक डेंजरस चीज है कि उनके ऊपर भरोसा करके जो विधायक आए थे, मामा और बीजेपी के जो भी बीच के कलह हो या संभल नहीं पा रहा हो, ये जो सिंधिया समर्थक विधायक हैं ये नाराज हैं, अगर ये क्रोधित हैं तो इसका कितना इंपैक्ट पड़ेगा ये देखना पड़ेगा। चूंकि मामला नेक टू नेक है तो दो और ओपिनियन पोल हमें करना पड़ेगा, उसके बाद हम बात करेंगे। तब तक जय श्री राम, हर हर महादेव। अगर आपको लगता है कि हमारी टीम का कार्य ठीक है, ओपिनियन पोल हमने ठीक ठाक किया, आपको लगता है कि अगर आप ओपिनियन पोल से सहमत हैं तो लाइक बटन जरूर कीजिएगा। दस हजार लाइक्स तो कम से कम होने चाहिए, अंगूठा दबा दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री राम, हर हर महादेव।